हेलो फ्रेंड, आज हम आपसे बात करेंगे इस speaker के बारे में जो कि हमारा studio Maker का speaker होगा। और ये जो speaker है 15 इंच का speaker है 400 वाटेज में। सो आज हम जानेंगे इसी speaker के बारे में और देखेंगे इस speaker का प्राइस और ये speaker जो है हमें कौन कौन से एम्पलीफायर पे बजाने में अच्छा बजे। सो इस speaker का मॉडल नेम है एल पंद्रह बी एम चार सौ, जो कि ये speaker का मॉडल नेम है या फिर नंबर जो भी बोल सकते हैं। सो एक भाई का सवाल आया था कि पटना में डीजे से रिलेटेड मार्केट कहाँ पे लगते हैं जो कि सारा इक्विपमेंट डीजे का वहाँ पे मिलता हो। सो हम बता दें कि पटना में डीजे से रिलेटेड टोटल सामान बाकरगंज में मिलते हैं जो कि पटना में है, और हम उनका वीडियो बनाकर आपको दिखा देंगे, जो कि भाई बोले थे कि एक वीडियो बनाकर दिखाओ जो कि ब्लॉग टाइप से पूरा। सो हम उनका वीडियो बनाकर दिखा देंगे, बट पहले 500 सब्सक्राइबर हो जाएंगे कंप्लीट, उसके बाद वो हम आपको वीडियो बनाकर दिखा देंगे पटना में डीजे से रिलेटेड टोटल सामान कहाँ पे मिलते हैं और कौन से सामान का कौन डीलर है और ओरिजिनल सामान और डुप्लीकेट सामान। सो हम आपको सब बताएंगे। सो अब हम बात करें इस speaker के बारे में, तो आप देख सकते हैं ये speaker कि studio Maker का speaker है और ये जो speaker है 400 वाटेज में है। सो बात करें इसके टर्मिनल की, तो आप देख सकते हैं इसका टर्मिनल जो कि माइनस प्लस, क्योंकि इस speaker का माइनस प्लस जो है सिल्वर कलर में हमको देखने को मिल रहा है इस speaker का। और इस speaker का बैक पैनल आप देख सकते हैं जो कि बी एम सीरीज का जो पी ऑडियो का speaker है पहले था जो, उसी के कॉपी जस्ट लग रहा है ये speaker. अब हम चलते हैं स्पेसिफिकेशन की तरफ और देखते हैं कि हमें इस speaker में क्या क्या मिलता है। बात करें इसके ब्रांड की, तो इसका ब्रांड है studio Maker. और अब हम बात कर ले इस speaker के मॉडल नेम की, तो इसका मॉडल नेम है एल पंद्रह बी एम चार सौ। और अब हम बात करें डायमीटर की, तो ये हमारा speaker जो है 15 इंच का speaker होने वाला है top का। और अब हम बात करें इम्पिडेंस की, तो ये हमारा speaker जो है 8 ओम का एक speaker होगा। और अब हम बात कर ले कैपेसिटी यानी पावर की, तो 400 वाट आरएमएस पावर इस speaker से हमें देखने को मिलता है। अब हम बात कर ले सेंसिटिविटी की, तो 99 डीबी इस speaker में सेंसिटिविटी है, जो कि काफ़ी अच्छा है इस speaker में सेंसिटिविटी। और इस speaker का सेंसिटिविटी जो है आपको बहुत ही अच्छा मिल रहा है। और इस speaker का जो पंच है और साउंड है यानी कि मिड और लो, आपको काफ़ी दूर तक आवाज़ इस speaker का देखने को मिलेगा। और अब हम बात कर ले फ्रीक्वेंसी रेंज की, तो आप देख सकते हैं 50 हर्ट्ज से 3500 किलो हर्ट्ज तक, यानी कि इस speaker से मिड और लो आपको काफ़ी अच्छा मात्रा में इस speaker से प्रोड्यूस होगा। और अब हम बात कर ले इसके वॉइस कॉइल की, तो इस speaker में 3 इंच का वॉइस कॉइल है, जो कि ठीक है इस speaker में वॉइस कॉइल। सो अब हम बात कर ले मैग्नेट साइज की, तो आप देख सकते हैं इसका मैग्नेट साइज। और अब हम बात कर ले मैग्नेट टाइप की कि किस टाइप का मैग्नेट है, तो इस speaker में फेराइट मैग्नेट यूज किया गया है, जो कि भारी जो होता है मैग्नेट वो। और अब हम बात कर ले फ्रेम की, तो ये जो आप साइड में फ्रेम देख रहे हैं एल्युमिनियम कास्टिक का फ्रेम इस speaker में यूज किया गया है। सो अब हम बात कर ले इस speaker के वजन की, तो इस एक speaker का वजन जो है आपको 8 से 9 केजी के आसपास देखने को मिलेंगे इस speaker का वजन, जो कि काफ़ी अच्छा है।
और अब हम बात करें इस speaker को अगर हमें लेना हो, यानी कि एक पेयर top में इस speaker को यूज करना हो, तो हमको एक कैबिनेट जो है, यानी कि एक पेयर top का एक कैबिनेट हमें 900 वाट के आसपास हो रहा है, यानी कि उसमें एक एचएफ भी होगा जो कि आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, 80 वाट या फिर 100 वाट आप एचएफ लगा सकते हैं इस top के साथ, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा आपको। सो अब हम बात कर रहे हैं एम्पलीफायर की, तो आपका एक कैबिनेट जो है 900 वाट के आसपास हो रहा है। सो अगर आप दो top इस speaker को साथ यूज करना चाहते हैं, यानी कि चार speaker हो जाएंगे आपको। सो हम बात कर लें एम्पलीफायर की, तो इस दो top के साथ एम्पलीफायर जो है आपको, आप ahuja का हज़ार वाट जानते होंगे, जो कि ten thousand S S A ten thousand उसका मॉडल नेम है, लेकिन वो एक हज़ार वाट का एम्पलीफायर है। सो उस पर अगर आप ये दो top सिर्फ बजाते हैं तो काफ़ी आपको अच्छा पंच और Vibration भी मिलेंगे उस speaker, उस एम्पलीफायर से। अब हम बात कर ले और अनदर ब्रांड के एम्पलीफायर के बारे में, तो आप stranger का वन थाउजेंड भी ले सकते हैं, जो कि वो भी एक हज़ार वाट का एम्पलीफायर है, उस पर भी आप ये दो top बजा सकते हैं। नहीं तो फिर आप विशाल का भी बारह सौ वाट ले सकते हैं, या फिर एक्सपो का वन थाउजेंड ले सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे एम्पलीफायर है, अपने बजट के हिसाब से एम्पलीफायर ले सकते हैं। और अब हम बात कर ले इस speaker के प्राइस के बारे में अभी रिसेंट में, तो इस एक speaker का प्राइस जो है आपको पैंसठ सौ के आसपास है, यानी कि छः हज़ार पाँच सौ के आसपास ये एक speaker का प्राइस है। अगर कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सो अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरा न्यू वीडियो आए तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए।